देसी कलाकार।
नमस्कार, मैं हूं अमोल और VKB के आज के इस देसी कलाकार इस प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हाथ में चाय का कप है, मौसम बहुत ही सुहाना है और Nagpur में पिछले कई दिनों में ठंडी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, तो मैंने कहा चलो यार चाय क्यों छोड़ी जाए। और एक बहुत खास कलाकार आज मेरे साथ हैं, मेरे काफ़ी पुराने मित्र हैं सूरज। और सूरज की खासियत यह है कि 2008 में मध्य प्रदेश के नैनपुर से वो Nagpur आए थे और फिर हर कोई एक सपना लेकर आता है, वैसा ही एक सपना लेकर सूरज आए थे। उसके बाद धीरे-धीरे कारवां आगे बढ़ता गया। आज वो एक Nagpur के बहुत ही बड़ी स्कूल में जो है वो म्यूज़िक टीचर है। उसके अलावा खुद के घर पे क्लासेस भी लेते हैं, स्टेज शोज भी करते हैं। बड़ी व्यस्त दिनचर्या होती है, कई सारे बड़े-बड़े आर्टिस्ट के साथ उन्होंने जो है स्टेज भी साझा किया है। तो जिसके बारे में इतना सब बताया, तो ऐसे सूरज हमारे साथ है, तो बहुत बहुत स्वागत है सूरज।
नमस्कार।
शुरुआत में ही मैंने कहा कि नैनपुर से तुम Nagpur आए, लंबा सफर था, तो कैसे क्या आना हुआ?
जी। जी, जी। जी, जी। अ, मैं रक्षाबंधन के समय अपनी दीदी के यहाँ आया था और एक कंपटीशन के बारे में सुना था। एक रेडियो सिटी का कंपटीशन चल रहा था, तो उसके बारे में सुना, तो मैंने चाहा कि मैंने कहा मुझे भी देना चाहिए। तो मैं उस ऑडिशन को देने गया और इंटरनेटी मॉल में वो ऑडिशन थी। तो वहाँ पर मैंने उस समय देशभक्ति गीत की देशभक्ति गीत की कंपटीशन थी, तो उस समय मैंने सोचा कि मुझे भी ये गाना गाना चाहिए। तब मैंने एक गाना गाया है प्रीत जहाँ की रीत सदा, मैं गीत वहाँ के गाता हूँ। और वहाँ पर लोगों को, सभी लोगों को बहुत अच्छा लगा और ख़ास करके Nagpur के बहुत बड़े ऑर्गेनाइज़र मिस्टर ओपी सिंह वहाँ पर बैठे हुए थे। उनको ये गीत बहुत प्यारा लगा, दिल को छू गया और उन्होंने तुरंत ही मुझे कहा कि बेटा आपने बहुत अच्छा गाए हैं, तो आप हमारे साथ काम कीजिए, हम आपको आगे भी बताते जाएंगे कैसे इवेंट्स करते हैं, कैसे प्रोग्राम्स करते हैं। तो उन्होंने फिर वहाँ से मेरी शुरुआत हुई।
अ, घर पर कैसा माहौल था, बचपन कैसा बीता नैनपुर में, और घर के आसपास या फिर स्कूल से माहौल कैसा बना गाने का?
स्कूल में तो मैंने पहले बच-, अ, स्कूल में जब गाता था तो टीचर्स तो मुझे पहले कभी-कभी, अ, रिजेक्ट कर देते थे। फिर, अ, मैंने एक ठान लिया कि अब तो मुझे गाना गाना ही है। तो एक बार मैं टीचर्स डे चल रहा था, टीचर्स डे के दिन एक दिन पहले ही मुझे एक दिमाग में ख्याल आया कि मैम हमेशा मुझे रिजेक्ट कर देती है, लेकिन इस बार मैं ऐसा गीत बनाऊंगा कि मैम मुझे खुद और आगे के जितने भी प्रोग्राम है उसमें सेलेक्ट करेगी। तो मैंने दिम-, एक सीरियल आता था क्योंकि सास भी कभी बहू थी, तो मैंने उस गीत को खुद ही लिखा क्योंकि शिक्षक भी कभी विद्यार्थी थे। तो वो गीत मैंने गाया, सभी स्कूल वालों को बहुत मज़ा आया। वहाँ से मेरे शुरुआत हुई है संगीत की।
मतलब, अ, मैं कहूँगा कि वो जो कीड़ा है इसके अंदर कंपोजिंग का वो आज भी है, और आगे बताऊंगा मैं उसको जोड़ूंगा क्योंकि अभी वो समय नहीं है।
आज भी जिंदा है। जी।
मैं कहूँगा कि Nagpur आया तो फिर क्लासिकली ट्रेंड सीखा वीखा है या खुद ही सीखा हुआ?
जी हाँ, Nagpur में मैं अकेले मैं सर के यहाँ 3 साल मैंने क्लासेस ज्वाइन किए। उसके बाद यावलकर सर, हमारे यावलकर गुरुजी, उनके पास मैंने 3 साल उनके पास ट्रेनिंग ली। और साथ ही मैंने मॉरिस कॉलेज से एडिशनल बीए म्यूज़िक में किया।
तो ऐसा है कि जब भी हम किसी गायक कलाकार के साथ बात करते हैं तो शुरुआत जो है वो गाने से करते हैं। और जैसे कि आपने कहा कि जब आप Nagpur आए थे तो पहला गाना गाए थे, तो मैं चाहूँगा हमारे दर्शकों को भी वो ज़रूर सुनाए।
पहला गीत था जो मैंने खुद लिखा था, हालांकि कंपोजिंग मेरी नहीं थी, वो तो एक पॉपुलर सीरियल की कंपोजिंग थी, लेकिन गीत को मैंने ऐसा लिख दिया कि सभी को बहुत अच्छा लगा और आज भी वो लोग सुनते रहते हैं और उसको गाते भी रहते हैं। गीत ऐसा था, शिक्षक के भी रूप निराले हैं, हम पढ़ने वो पढ़ाने वाले हैं, हमको पढ़ाते हैं हमको लिखाते हैं, देते वो ज्ञान हमें, क्योंकि शिक्षक भी कभी विद्यार्थी थे, हाँ शिक्षक भी कभी विद्यार्थी थे।
क्या बात है, मैं कहूँगा Nagpur आए तुम, ओपी सिंह जी पहले वो मिले, और भी कई सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने इस सफ़र में जहाँ पर तुम आज पहुँचे हो तो उनका बहुत बड़ा हाथ रहा होगा। तो वो कौन से कौन से लोग हैं, किस तरीके की मदद हुई? क्योंकि जब हम किसी दूसरे शहर से दूसरे शहर आते हैं जहाँ पर हमें कोई नहीं जानता, तो ऐसे में ऐसे लोगों की बहुत ज़्यादा मदद होती है।
जी।
तो शुरुआती दौर में वो कौन-कौन लोग थे?
जी, जी। जी, शुरुआती दौर में सबसे पहले तो मैं गोपी सिंह जी का ही नाम लूँगा। उसके बाद हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं और बहुत अच्छे कलाकार हैं, आप भी उन्हें जानते हैं, मिस्टर एजाज खान साहब। उन्होंने मुझे हफीज़ भाई से मिलाया। हफीज़ भाई से धीरे-धीरे मैं आ, मेरी इच्छा थी कि मैं Nagpur के सबसे बड़े ग्रुप एम ए कादर जी के साथ प्रोग्राम करूँ, तो हफीज़ भाई के साथ कलाकार जुड़ते गए, वहाँ से मैं प्रोग्राम करते गया। फिर धीरे-धीरे एम ए कादर जी के पास मैंने प्रोग्राम किया, फिर Nagpur के तमाम बड़े-बड़े ग्रुपों के साथ मैंने प्रोग्राम किया। और हमेशा मेरी इच्छा रही है कि कुछ अच्छा करूँ, कुछ नया करूँ।
क्या बात है, इतने सारे ऑर्गेनाइजर्स हैं Nagpur में जिनका सबका नाम तुमने लिया, और मेरे ख्याल से उनका एक बहुत बड़ा रोल, बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो तुम्हारी ज़िंदगी में रहा होगा। कौन से वो लोग थे जिनसे तुम्हें बहुत कुछ सीखने मिला और तुम्हारे फेवरेट कौन रहे इन सभी ऑर्गेनाइजर्स में?
सबसे ज़्यादा मुझे सीखने को मिला मिस्टर एम ए कादर जी से, क्योंकि वो क्ला, क्लासिकल उनका बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे सिंगिंग करते हैं और हमेशा मतलब उनका काफ़ी नाम है Nagpur में नहीं पूरे मध्य भारत में उनका नाम है। तो उनसे बहुत सारी चीज़ें उन्होंने मुझे बताया कि बेटा ऐसा नहीं ऐसा करिए, इस गाने को इस टाइप से नहीं इस टाइप से गाइए, इस टाइप से प्रेजेंटेशन करिए। तो बहुत सारी चीज़ें उनसे सीखने को मिली।
शोज़ का दौर चालू हो गया, लाइफ को मैं कहूँगा कि एक गति जो है, एक तेज़ी जो है वो मिल गई। फिर अचानक से भजन की तरफ कैसे तुम मुड़ गए? क्योंकि भजन भी तुमने कंपोज किया, खुद गाया, उसे रिलीज भी किया, तो फिल्मों से फिर नॉन फिल्मी ट्रैक्स मैं कहूँगा जो बाकी हम भक्ति गीत कहते हैं उसकी तरफ कैसे रुझान बढ़ा फिर?
मुझे ऐसा लगता है कि कभी-कभी कुछ मतलब कुछ डिफरेंट भी करना चाहिए। कभी-कभी पॉपुलर होने के लिए मतलब एक ही राह से नहीं, कभी-कभी दूसरी राह में भी जाना चाहिए। हर तरफ से मतलब एक चांस आजमाना चाहिए कि भैया यहाँ से नहीं तो कम से कम वहाँ से तो सफलता मिलेगी। तो मैं सोचता रहता हूँ कि म-, कि मतलब भजन में भी कुछ नया किया जाए। अभी भी भजन चलते हैं, काफ़ी लोग सुनते हैं भजन को, चाहे मतलब एमपी में, महाराष्ट्र में, छत्तीसगढ़ में, ऑल इंडिया में मतलब भजन का काफ़ी चलन है। तो मैंने सोचा कि मुझे भी मतलब अपनी कंपोजिंग करना चाहिए। तो हम लोग ऐसे ही सोचते रहते हैं और कभी-कभी दिमाग में ख्याल आ जाता है कि इस भजन को मतलब ऐसे कंपोज करना चाहिए, ऐसे बनाना चाहिए। तो ऐसे ही हमको प्रेरणा मिलती रहती है।
क्या बात है। तो मैं बता दूं, सूरज का खुद का एक भजन है जो उसने खुद लिखा है, खुद कंपोज किया और खुद गाया भी है। तो मैं चाहूंगा कि हमारे दर्शकों को उसकी चार लाइनें जरूर आप सुनाओ।
हाल ही में जन्माष्टमी थी तो मेरे दिमाग में, अ, ख्याल आया कि कृष्ण भगवान जी का एक भजन मुझे बनाना चाहिए। तो, अ, आया जन्माष्टमी का त्यौहार, त्यौहार आ रहा है, तो एक मुझे मतलब एक पंच लाइन, पंचिंग लाइन मिल गई, आया जन्माष्टमी का त्यौहार। तो मैंने उसे ऐसा इस प्रकार कंपोज किया, आया रे आया रे आया रे आया रे, आया जन्माष्टमी का त्योहार, आया जन्माष्टमी का त्योहार, झूमो नाचो लगाओ जयकार, झूमो नाचो लगाओ जयकार, आया जन्माष्टमी का त्योहार, आया जन्माष्टमी का त्योहार, आया जन्माष्टमी का त्योहार।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
क्या बात है। वैसे तुम खुद तो गाने सुनते होगे तो तुम्हें खुद के गाने तो जरूर पसंद ही होंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें हमें सुनना बहुत पसंद होता है पर्सनली, तो वो कौन से सिंगर्स हैं जो आपको सुनना बहुत पसंद?
मतलब समझा नहीं।
फिल्मी सिंगर्स की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे मोहम्मद रफ़ी साहब है, किशोर कुमार साहब, तो आप अपने गाने तो सुनते ही होंगे, आप गाते भी हैं, रियाज भी करते हैं, तो वो कौन से कलाकार हैं जिनके गाने आप लोगों को सुनना बहुत, मतलब आपको स्पेशली खुद सुनना
अच्छा। जी, जी। मैं किशोर कुमार जी के गाने बहुत गाता हूँ और हाल ही में मतलब हाल ही में नहीं, आज से लगभग 8 साल हो गए, एक कॉम्पिटिशन हुआ था कौन बनेगा Nagpur का किशोर कुमार। तो उसमें हम लोग 15 किशोर कुमारों को सेलेक्ट किया गया था। बहुत अच्छा कॉम्पिटिशन था, 1 महीने तक चला था और काफ़ी प्रैक्टिस हुई थी। और हमें 2-2 गाने दिए गए थे गाने के लिए। उस प्रोग्राम में मैं रनर अप रहा था और पहला इनाम मिला था अ, अपने अजय मलिक साहब को। जी।
अ, क्या बात है। तो किशोर कुमार जी गाने सुनना आपको बहुत पसंद है। अगला सवाल मेरा ये है, बड़ा ही खूबसूरत है। अ, मैं ये कहना चाहूँगा कि बीइंग अ आर्टिस्ट शोज करना हम लोगों को बहुत पसंद होता है, इवेंट्स करना, लेकिन आप एज अ म्यूजिक टीचर भी काम करते हो, तो उस तरफ कैसे क्या मुड़ गए फिर?
वो तो एक मतलब इसलिए कि शादी हुई, उसके बाद मुझे लगा कि मतलब म्यूज़िक से इतना नहीं हो पाएगा, म्यूज़िक भी चले रह, चलते रहना चाहिए और साथ में कुछ और भी चलते रहना चाहिए। तो मैं मैंने इस लाइन पर इसलिए ध्यान दिया क्योंकि मुझे अपने परिवार को ही पालना है, शो भी करना है, तो इसलिए मैंने म्यूज़िक स्कूल ज्वाइन किया। क्लासेस मैंने अपने खुद क्लासेस लेता हूँ और मैं सभी कलाकारों को ये सलाह भी देना चाहता हूँ कि आप शो कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन शो के साथ-साथ आप एक साथ में एक ऐसी चीज़ भी लेके चलें कि जिससे आपका मतलब आपका जो घर परिवार चल सके, तो एक एक जॉब आपका होना हो, होना चाहिए। जी।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात कही कि हम लोग शोज़ तो करते हैं और शोज़ के साथ साथ जो है हम लोगों को अपनी दिनचर्या, मैं कहूँगा कि अपना जीवन चलाने के लिए कुछ भी और साइड बाय साइड करते रहना चाहिए।
जी। जी।
मैं ये कहूँगा मैनेज कैसे कर लेते हैं, स्कूल भी है, शोज़ भी हैं, घर पे भी क्लासेस लेते हो, तो इतनी सारी चीज़ें मैनेज कैसे कर लेते हो?
मैनेज तो करना पड़ता है अब मतलब क्योंकि जब तक हम कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ना <laughs> पड़ता ही है। इसलिए सुबह 8 बजे से शुरुआत होती है और ख़त्म होती है रात के 11 बजे से। सवेरे 8 बजे से 3 बजे तक स्कूल रहता है और फिर उसके बाद थोड़ा सा आराम 1-2 घंटे का, फिर शो के लिए चले जाते हैं और उसके बाद <laughs> सो जाते हैं और घर वाले भी थोड़ा सा परेशान होते हैं कि हमें समय नहीं देते। <laughs> जी।
भाभी की तो हमेशा से एक कंप्लेंट रहती है कि हमारे तरफ भी थोड़ा ध्यान दो, काम धंधा तो चलता रहेगा। अगला सवाल मेरा ये था कि अ, कई सारा काम तुम करते हो, कई सारे शोज करते हैं, हम शोज के बाद ना लोग आके हमसे मिलते हैं और उनके रिएक्शंस हम लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ऐसा कोई रिएक्शन तुम्हें याद है कि यार इन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी आफ्टर शो वो आपको मिले होंगे, उन्होंने बहुत आपकी तारीफ की होगी, ऐसा कोई वाकया आपको याद?
जी, जी। जी, एक शो था अपना केपी ग्राउंड में, हफीज ऑर्केस्ट्रा, हफीज भाई का उनका शो हुआ करता था सैटरडे और संडे को। तो एक ऑडियंस को एक गाना बहुत अच्छा लगा, वो स्टेज में आए और उन्होंने मुझे गले से लगा लिया। वो एक अच्छा मोमेंट था मेरे लिए आज तक लाइफ में कि उन्होंने, उनको ये गाना बहुत पसंद आया, उन्होंने मुझे गले लगाया, बहुत सारा आशीर्वाद दिया। ये अभी तक का मेरा सबसे अच्छा मोमेंट्स है।
शोज़ भी हम करते हैं तो कुछ शोज़ बहुत मेमोरेबल होते हैं, ऑडियंस कम होती है लेकिन बहुत मजा आता है। कई बार ऑडियंस इतनी सारी होती है कि फिर भी मजा आता है। किस बार किसी खास प्राइवेट पार्टी के लिए गा रहे थे लेकिन बहुत मजा आता है। तो ऐसा कोई यादगार शो भी आपका इस मूवमेंट के अलावा कि यार ये शो मेरा सबसे बेस्ट शो रहा था, मुझे बड़ा मजा आया, किसी को आया हो या ना आया हो?
एक बार मतलब प्रोग्राम चल रहा था और अचानक बारिश आ गई, लेकिन प्रोग्राम लोगों को इतना पसंद आ रहा था कि उन्होंने उठा नहीं, चेयर को अपने सर पर लिया, छाता बना लिया और पूरे प्रोग्राम को वो देखते रहे।
अच्छा, छाता बना लिया,
तो वो बहुत अच्छा मुझे लगा, अपने जीवन का यादगार शो रहा वो।
क्या बात, क्या बात है। हर कलाकार के पास कई सारे किस्से होते हैं क्योंकि एक बहुत लंबी जर्नी होती है। जैसे 2008 से ही आए तो तकरीबन 13 साल Nagpur में आ गए, उसके पहले भी काम कर रहे थे, गा रहे थे स्कूल में, कॉलेज में। मैं कहूँगा हर इंसान का ना एक सपना होता है कि यार मैं ज़िंदगी में ना ये ज़रूर अचीव करूँ। सूरज से पूछा जाए, सूरज उग चुका है, चमक रहा है, कि उसका क्या सपना है, तो सूरज क्या बताए?
मेरा तो यही सपना था कि मतलब अ, मैं इसी फील्ड तक ना सीमित रहूँ, मैं मतलब एक ऊपर के लेवल तक जाऊँ, मतलब कि इंडस्ट्री के लेवल तक जाऊँ। तो मैंने काफ़ी कोशिश भी की। इंडियन आइडल 2 में मैंने चांस मतलब मैंने ऑडिशन दिया, बारह पंद्रह हज़ार लोग वहाँ पर आए हुए थे। तो पंद्रह हज़ार लोगों में से मतलब टॉप 19 में मेरा सिलेक्शन हुआ। भोपाल में मैं ऑडिशन दिया था, सवेरे 4 बजे मैंने लाइन में लगा और शाम को 4 बजे मेरा नंबर आया। तो मतलब उसके बाद मैं सेलेक्ट भी हो चुका था, 90 में, 15,000 में से टॉप 90 में सेलेक्ट हुआ, इंडियन आइडल 2 की बात है। उसके बाद मतलब 3 दिन बाद मुझे, मुझे वहीं रहना था, लेकिन किस्मत ऐसी थी मतलब कि मेरा गला ख़राब हो गया। मतलब चांसेस उस समय बहुत अच्छ- आगे बढ़ रहा था मैं धीरे धीरे, मतलब मैं तीन तीन चार चार राउंड मैंने क्लियर किया। लेकिन जब मैन मोमेंट आई, जब उदित नारायण जी, अलीशा जी और अनु मलिक साहब के सामने मुझे गाना था, तो मेरा गला मतलब मेरा साथ नहीं दिया, तो मैं आगे नहीं बढ़ पाया। लेकिन फिर भी मैं ये चाहता हूँ, हमेशा कोशिश करता हूँ कि मैं अपनी कंपोजिंग, मतलब मैं इस प्रकार से आगे नहीं बढ़ पाया तो मतलब मैं अपनी खुद की कंपोजिंग से आगे बढ़ते रहूँ, ये हमेशा कोशिश करता रहता हूँ, कभी हिम्मत नहीं हारता।
क्या बात है, तो उसके लिए हम आपको शुभेच्छाएं देते हैं कि जल्दी। Nagpur में आप रहते हैं, Nagpur के कई सारे कलाकारों से आप मिलते हैं, जुलते हैं, कई आपके मित्र भी होंगे, तो हमारी जो Nagpur की छोटी सी संगीत सृष्टि है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं?
Nagpur के सभी कलाकार बहुत अच्छे हैं और बहुत मतलब हेल्पफुल भी है, एक दूसरे को हमेशा काम देते रहते हैं, बहुत अच्छे मतलब, और बहुत सारी संस्थाएं बनी हुई हैं, मतलब उन्होंने अभी कोरोना के काल में बहुत अच्छा काम किया है। तो Nagpur के कलाकार बहुत अच्छे बेस्ट हैं और सबसे मतलब अच्छा काम करते हैं।
क्या बात है। और हमारे सूरज जो है वो भी बड़े बेस्ट हैं, कभी लाइव आपको सुनने का मौका मिले तो ज़रूर सुनिएगा, बहुत अच्छा गाते हैं। तो सूरज, बहुत शॉर्ट नोटिस पे तुम हमसे मिले और ख़ास मैं बहुत दिन से कोशिश कर रहा था कि सूरज से मैं मिलूँ, लेकिन सब अभी फ़िलहाल बहुत व्यस्त है क्योंकि गणपति के बाद से लेकर फरवरी तक आर्टिस्ट के बाद टाइम नहीं होता, और जो लोग इतना बड़ा बिजी शेड्यूल रखते हैं, स्कूल है, क्लासेस हैं और शोज़ भी हैं, और फिर भी तुम सूरज आए, हमसे इतनी सारी बातें करी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you Amal ji, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
अ, तो ये तो थे सूरज। अगर आप ये प्रोग्राम यूट्यूब या फिर फेसबुक पर देख रहे हैं, सूरज के बारे में कुछ कहना है तो ज़रूर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप एसीएन और जीटीपीएल पर अगर हमारे देसी कलाकार प्रोग्राम देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम लोग फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम पर है, जहां पर आप लोग हमें पर्सनली फॉलो भी कर सकते हैं। तो आज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही। अगले एपिसोड में और कोई Nagpur का कलाकार आपसे रूबरू होगा। तब तक के लिए मैं अमोल आप लोगों से विदा लेता हूँ। लेकिन आप लोग घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे खास बात, खुद का ध्यान रखिए।
देसी कलाकार।